Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जो बयान दिया है, उन बयानों को अगर आप सुनेंगे तो ये तय हो जाएगा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए भारतीय जनता पार्टी अब भी आसान्वित है। भाजपा ये जानती है कि नीतीश अगर राजद से बाहर होते हैं, यानी महागठबंधन से बाहर होते हैं, तो वो भाजपा के साथ आएंगे। जेपी नड्डा ने स्पष्ट कर दिया है और राष्ट्रीय कार्यकारिणी सहित तमाम बैठकों के जरिए भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट करती रही है कि Bihar में नीतीश कुमार की सरकार और नीतीश कुमार के नेतृत्व में भाजपा चलेगी। एक बार फिर से जेपी नड्डा का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने स्पष्ट किया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और नीतीश कुमार के साथ भाजपा के सहयोगी जितने भी दल हैं, भाजपा सभी को साथ लेकर चलना चाहती है। भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार को 43 सीट पर भी मुख्यमंत्री बनाया, यानी भाजपा नीतीश के नेतृत्व को Bihar में स्वीकार कर रही है। जैसे ही जेपी नड्डा ने यह बयान दिया है और इस बयान के बाद ये चर्चा फिर से तेज हो गई है कि क्या नीतीश कुमार एक बार फिर से भाजपा के साथ वापसी करेंगे। नीतीश अगर भाजपा के साथ वापसी करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी क्या करेगी। अब जेपी नड्डा के बयान के बाद तो स्पष्ट हो चुका है भारतीय जनता पार्टी का नजरिया क्या है, भाजपा क्या चाहती है, भाजपा क्यों ऐसा चाहती है। लेकिन एक चीज तो स्पष्ट है कि भाजपा के जो लोग हैं वो लगातार इस पर विचार विमर्श भी कर रहे हैं। ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के तरफ से बार-बार तेजस्वी पर हमला किया जाना और तेजस्वी यादव की तरफ से नीतीश पर हमला किया जाना गठबंधन धर्म के लिए ठीक नहीं है। Bihar में महागठबंधन के स्वास्थ्य के लिए भी ये बयानबाजी काफी हानिकारक है। ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जैसे ही दबाव महसूस करने लगे, तेजस्वी सामने आए हैं। लेकिन तेजस्वी ने सब कुछ स्पष्ट किया नहीं है। लेकिन तेजस्वी ने इन बातों का जिक्र किया है कि ये महागठबंधन मजबूत है और जो लोग चाहते हैं कि महागठबंधन टूट जाए वो कतई नहीं होगा। महागठबंधन को हम टूटने नहीं देंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव महागठबंधन के नेता हैं, यही दोनों लोग महागठबंधन को चलाएंगे और बाकी जो बयान देते हैं वो बयान देते रहें। तेजस्वी यादव दिल्ली से लौटे हैं और लौटते ही बड़ा विस्फोट कर दिया है। तेजस्वी ने स्पष्ट कर दिया है कि Bihar में नीतीश कुमार के नेतृत्व में हमारी सरकार चल रही है और हम नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही चलेंगे। बड़ा सवाल यही है कि क्या मुख्यमंत्री जी इस बात को लेकर चर्चा कर रहे हैं अपने नेताओं से या इस बात को लेकर सोच विचार कर रहे हैं कि राजद के साथ आना उनके लिए हानिकारक है, घाटा का सौदा है, या राष्ट्रीय जनता दल की वजह से, राजद नेताओं की वजह से नीतीश के वोट बैंक पर भी असर पड़ेगा। पहले भारतीय जनता पार्टी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के वोट बैंक पर प्रभाव डाला और अब Bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल ने हिंदू मुस्लिम पर दिए गए बयान को लेकर नीतीश कुमार की छवि के साथ साथ नीतीश का वोट बैंक भी खिसकता हुआ नजर आ रहा है और भाजपा की तरफ एक तरफा पोलराइजेशन होता हुआ नजर आ रहा है। तेजस्वी भले इस मसलों को लेकर जवाब नहीं दे रहे हों, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने स्पष्ट कर दिया है और कह दिया है कि आने वाले दिनों में वो भारतीय जनता पार्टी सहित सांप्रदायिक शक्तियों को उखाड़ कर फेंकेंगे। तेजस्वी ने भी इन्हीं बातों का समर्थन किया है और अपने नेता के बयान को डाइवर्ट करने की कोशिश की है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।